Hello friends, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इंडिया से एक बहुत ही ज़रूरी खबर आई है जिस पर कि हम लोग बात करने वाले हैं। जैसा कि रिसेंट में crypto टैक्स जो है कि थर्टी परसेंट इंडिया में लगाई गई है, तो फ्रेंड्स ये उसी crypto टैक्स से रिलेटेड जो है ये न्यूज़ है जिसे हम लोग को जानना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप crypto में इन्वेस्टमेंट करते हो और crypto में ट्रेड करते हो तो आपको crypto के बारे में जितनी भी अपडेट आती है, आप अगर जिस भी लोकेलिटी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि हम लोग इंडियन हैं तो इंडिया से जितनी भी crypto पर खबर है उसे तो जानना ही चाहिए। साथ ही साथ वर्ल्ड वाइड भी जो न्यूज़ आती है crypto पर उसे भी जानना चाहिए, क्योंकि crypto पर जो एक एक न्यूज़ आती है और कब किस न्यूज़ का कैसा इम्पैक्ट पड़ जाता है crypto market पे, आपको इसके बारे में अच्छे से पता है। तो चलो फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम यहाँ पे वेस्ट नहीं करते हैं, इस वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देख लेना, बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आराम से एक एक चीज़ को हम लोग समझेंगे इस वीडियो में। तो चलो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर देखें हम लोग मार्केट के सेंटीमेंट को, तो फ्रेंड्स अभी के टाइम पे अगर यहाँ पे आप बात करो तो सेंटीमेंट जो है, जैसे कि फियर एंड ग्रीड इंडेक्स आज के दिन है वो 33 पर इसका मीटर देखने को मिल रहा है। पिछले कुछ दिनों में ये जो कि बहुत बेटर बोला जाएगा। साथ ही साथ फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें crypto market का ओवरऑल मार्केट कैप, तो उसे भी देखेंगे। लेकिन आपको एक चीज़ मैं बता दूं, जैसे कल के दिन में आपको अच्छा खासा जो पंप देखने को मिला, तो फ्रेंड्स ये जो एक लेवल थी थर्टी एट के थाउजेंड डॉलर की, तो फ्रेंड्स अगेन से जो आपको बिटकॉइन है इस लेवल के ऊपर में चल रहा है फ्रेंड्स। तो अब ये ऊपर में बना रहता है या फिर से नीचे आ जाता है, ये एक फेक ब्रेकआउट होता है, ये सब आने वाले कुछ दिन में पता चल जाएगा। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो बिटकॉइन है वो ब्रेकआउट करता है और ऊपर जो रेजिस्टेंस होता है उसे ब्रेक करता है और उसको सपोर्ट के तरह रिसेंट ट्रीट करता है और फिर से वहाँ से नीचे लुढ़क जाता है, तो उसको हम लोग फेक ब्रेकआउट बोलते हैं। तो चलो फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं ओवरऑल मार्केट कैप की, और उसके बाद से जो न्यूज़ है उसको हम लोग देखेंगे। तो फ्रेंड्स अगर बात करें ओवरऑल मार्केट कैप की, तो एक ज़माने बाद फ्रेंड्स आपको 1.90 ट्रिलियन मार्केट कैप देखने को मिल रही है, मतलब कि जो कि बहुत ही बड़ा, या अभी के टाइम पे मतलब रिसेंट में जिस तरह से ही हालत हो गई थी crypto market की, तो उस कंपैरिजन में ये वाला जो अमाउंट है फ्रेंड्स 1.90 ट्रिलियन, ये अच्छा अमाउंट है। तो फ्रेंड्स अब बात करें अभी के टाइम पर ग्रोथ की, तो फ्रेंड्स फिलहाल जिस टाइम में मैं वीडियो ये बना रहा हूँ अभी आप देख सकते हो पौने एट परसेंट मतलब सेवन पॉइंट एट थ्री परसेंट की ग्रोथ दिख रही है। अगर थोड़ा सा मैं स्क्रॉल डाउन करके नीचे आऊँ तो आपको अच्छा खासा ग्रोथ देखने को जो है मार्केट में मिल जाएगी। और लगभग लगभग मैक्सिमम, मतलब मैक्सिमम बोले या फिर आप कुछ कॉइन को छोड़ के, बहुत ही कुछ कॉइन को छोड़ के हर एक कॉइन में आपको पंप देखने को मिलेगा। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग चलते हैं अपने न्यूज़ पर। तो फ्रेंड्स यही वाली जो न्यूज़ है जिसके बारे में बात कर रहा था, तो इस न्यूज़ के बारे में आपको हो सकती है पहले से पता हो, और अगर नहीं पता है तो पता चल जाएगी, और पता, पता है पहले से भी तो भी अगर आप इस वीडियो को देखते हो तो आपको इसमें इन्फॉर्मेशन जो होगी काम की मिल जाएगी। तो चलो फ्रेंड्स, जैसा कि इसमें लिखा है कि sixty thousand Indians petition governments to lower crypto tax to avoid devastating impact. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि लगभग साठ हज़ार जो भारतीय हैं, एक पिटीशन चलाई जा रही है जिसको कि आप याचिका आप समझते हो, तो उस याचिका को चलाई जा रही है। तो ये याचिका फ्रेंड्स है crypto टैक्स को कम करने के लिए याचिका चलाई जा रही है, जो कि अभी साठ हज़ार लोग इसमें पार्टिसिपेट या इस याचिका पर साइन करने का मतलब कि इसके समर्थक हैं, साठ हज़ार लोग समर्थन दे रहे हैं इस चीज़ को।
तो crypto दर को कम करने के लिए याचिका चलाई जा रही है, जिसमें कि ये बोलना है कि अगर ये याचिका में crypto मतलब crypto दर अगर कम इंडिया कर देता है तो सही है, नहीं तो जो crypto tax इंडिया लगाया है ना उससे क्या होगा कि डिवास्टिंग इम्पैक्ट पड़ेगा, मतलब बहुत ही विनाशकारी लेवल का एक बोल सकते हो, मतलब बहुत ही बैड इम्पैक्ट पड़ेगा। बैड इम्पैक्ट अब किस सेंस में बोला जा रहा है, तो सिंपल सा बात है, आप ये समझो बहुत सारे नए ट्रेडर हैं या नए लोग हैं जो crypto में आने वाले थे या आना चाह आने का मूड बना रहे थे। तो एक तरह से ये जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है जिसको आए दिन अलग अलग तरह के कंपनीज अडॉप्ट कर रही हैं, अलग अलग कंट्री इसको एडॉप्शन के लिए मतलब रख रही हैं, साथ ही साथ crypto जो बिटकॉइन है, crypto करेंसी है, उसे भी अडॉप्ट किया जा रहा है, रेगुलेशन किया जा रहा है। तो उस तरह से अगर अभी जो इसका लेवल चल रहा है, अगर आप बिटकॉइन को अगर आपके बारे आपको पता है तो बिटकॉइन का फ्रेंड्स अभी जो लेवल है ना, ये बहुत ही अच्छा लेवल है। मतलब इस टाइम अगर आप एंट्री ले लो और एक दो साल तीन साल के लिए अगर छोड़ दो तो आपका पैसा डबल ट्रिपल होके निकल जाएगा, आपको ये बात पता है। और इसी टाइम में crypto में टैक्स जो इंडिया में लग गया तो फ्रेंड्स इससे क्या घाटा है, तो आपको पता है कि ये जो कमाते हैं हम लोग crypto market में, ऐसा तो नहीं है कि मतलब कहीं भी लगा दोगे तो प्रॉफिट होगा। इसके लिए हम लोग काफ़ी रिसर्च करते हैं, काफ़ी मार्केट एनालिसिस करते हैं, इसके लिए हार्डवर्क चाहिए, एफर्ट लगाना पड़ता है, टाइम देना पड़ता है, तब जाके सारा कैलकुलेशन बैठाने के बाद आप कुछ प्रॉफिट बना पाते हो। और वो प्रॉफिट जो होता है बहुत मेहनत का है, और उस पर अगर टैक्स लग रहा है तो फ्रेंड्स एक छोटा अमाउंट लगता तो चलता है, थर्टी परसेंट ये बहुत ही ज़्यादा टैक्स हो गया। तो इसी पर ये फ्रेंड्स याचिका है। तो चलो अब इसे शुरू करते हैं, एक करके देखना इसके अंदर क्या क्या बातें कही गई हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है, जैसे कि आप देख सकते हो कि बहुत सारे भारतीय जो है इस याचिका के लिए क्या है तो साइन किए हैं, और याचिका क्या है तो crypto का दर जो है उसे कम करना, जैसा कि थर्टी परसेंट चल रहा है इसको कम करना किसके लिए किया गया है, तो यहाँ पे निर्मला सीतारमन को और मोदी जी को ऐसे करके मतलब टैग किया गया, एक तरह से आप समझ सकते हो। उसके बाद से ये आपको जो पिटीशन है ये कहाँ पे चल रही है फ्रेंड्स, तो आपको एक है change dot O R G friends, अगर उस पर आप जाके देखोगे तो उस पर ये चल रही है, और वहाँ पे आप भी चाहो तो साइन करके सपोर्ट कर सकते हो कि आप भी crypto tax जो है कम करना चाहते हो, मतलब आप भी चाहते हो कि crypto tax कम हो जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वही सब बातें कही गई, जैसा कि थर्टी परसेंट टैक्स किया गया है, तो इसके इसके दर को कम करने के लिए जो याचिका चलाई जा रही है। तो चलो फ्रेंड्स और हम थोड़ा सा नीचे आते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि ये जब रिपोर्ट तैयार किया जा रहा था या ये जब कह रहा है कि मतलब ये जो न्यूज़ वगैरह है, तो उस टाइम तक ये अंठावन हज़ार जो लोग थे सिग्नेचर कर चुके थे, लेकिन वो हर टाइम जो है सिग्नेचर वो बढ़ रहा है। अभी मैं उस साइट पे आपको लेकर चलूँगा, टेंशन नहीं लेना है कहाँ पे ये पिटीशन चल रहा है। आपको भी अगर सपोर्ट करना है और करना भी चाहिए तो मैं दिखाता हूँ कि कौन सा साइट है वो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो YouTube Channel है crypto India aditya singh, इन्हीं ने ये पिटीशन को क्या किया, शुरू किया, और इस पिटीशन को शुरू करने के बाद से अभी तक साठ हज़ार लोग लगभग जो है साइन कर चुके हैं। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है फ्रेंड्स कि याचिका में कुछ कुछ बात है जो इंक्लूड कहा गया किया गया है कि लगभग इंडिया से 15 टू 20 मिलियन जो है ना crypto में इन्वेस्टर है, मतलब कि आप यहाँ समझ सकते हो डेढ़ से दो करोड़ लोग।
कितना ज़्यादा पैसा crypto में इन्वेस्ट किया गया है इंडिया के तरफ से, मतलब इंडियन कितना पैसा इसमें लगा चुके हैं, तो यहाँ पे है करीब छः अरब डॉलर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो छः अरब डॉलर लगभग इसमें निवेश किया गया है। उसके ऐसे याचिका में क्या कहा गया है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो कहा गया है कि crypto इंडस्ट्री क्या है कि crypto इंडस्ट्री भी एक तरह से रोजगार प्रदान करता है। उसके अलावा यहाँ पे एफडीआई निवेश, जीएसटी भुगतान और सरकार को आयकर राजस्व लाने के रूप में देश में महत्वपूर्ण योगदान देता है। तो इन सभी तौर पे यह मतलब इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है गवर्नमेंट के लिए भी, इंडिया के लिए भी, और साथ साथ इंडिया में ये एम्प्लॉयमेंट भी दे रहा है। और ये सही बात है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि फाइनेंशियली फ्री हैं या फिर आप उनको बोल सकते हो प्रोफेशनल शेयर मार्केट में ट्रेडर हैं या इन्वेस्टर हैं, वो कोई जॉब नहीं करते हैं, उनका यही जॉब है शेयर मार्केट से पैसा कमाना। तो इस तरह ये जो भी काम होता है ये लीगल काम होता है। उसी तरह से crypto में भी अगर आप पैसा लगाते हो और crypto से ही सिर्फ पैसा कमाते हो तो ये लीगल है। अब बाई सेल करना crypto इंडिया में इलीगल नहीं रह गया है। मैंने अपने पिछले वाली वीडियो में इसके बारे में बात बताई थी। तो फ्रेंड्स इसी तरह पे और भी जो बातें कही गई इससे हम लोग अच्छे से देखते हैं, उसके बाद से हम लोग उस वाले न्यूज़ पर चलेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि याचिका में फ्रेंड्स इस वाले अगर लाइन को हम लोग देखें तो याचिका में प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री सीतारमन से पांच अनुरोधों पर विचार करने को कहा गया है। मतलब यहाँ पे बोला गया कि आप फिर से जो crypto टैक्स है उस पर एक बार फिर से परामर्श करें, मतलब राय विचार करें। पांच अनुरोध मतलब फाइव टर्म्स जो है, मतलब फाइव पॉइंट को इंक्लूड किया गया है पेटिशन में। ये सारी के सारी बातें जो मैं कर रहा हूँ ये पेटिशन की बातें हो रही है फ्रेंड्स, याचिका की बातें हो रही है कि याचिका में क्या क्या पॉइंट इंक्लूड किया गया है। तो छः अरब वाली जो बात थी, पंद्रह से बीस मिलियन लोग जो इन्वेस्टमेंट सब याचिका में इंक्लूड है। तो यहाँ पे इन लोगों से पांच बात जो है वो अनुरोध रिक्वेस्ट किया गया है कि इन पांच बात पे आप ध्यान दें, मतलब इस चीज़ पे थोड़ा काम करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि crypto उद्योग के लिए पहला अनुरोध, तो फ्रेंड्स फर्स्ट जो आपको रिक्वेस्ट है वो क्या है कि इसको सट्टेबाजी जुआ के तरह व्यवहार ना किया जाए। जैसे कि बहुत लोगों का ये कहना है कि अगर मतलब ये जो crypto market में लोग पैसा बना रहे हैं ये गैम्बलिंग नहीं है, ये सट्टेबाजी नहीं है, ये यहाँ पे ऐसा नहीं कि आप कहीं पैसा लगा दोगे बढ़ा तो नहीं बढ़ा तो मतलब किस्मत के हाथ में ये नहीं होता है फ्रेंड्स। इसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है, बहुत ज़्यादा रिसर्च करता है आदमी, fundamental technical analysis, graph reading, chart reading, बहुत सारी चीज़ें पे काम करके तब जाके प्रॉफिट बनती है। मतलब ये एक स्किलफुल वे है पैसा अर्न करने का, ना कि किस्मत भरोसे है, लक बाई चांस है, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे कहना है कि इसे सट्टेबाजी के तौर पे, गैम्बलिंग के तौर पे ट्रीट ना किया जाए। दूसरी बात फ्रेंड्स यहाँ पे है कि जो थर्टी परसेंट का टैक्स है इसे कम किया जाए, इसके दर को कम किया जाए। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से कुछ पॉइंट है। इसके अलावा क्या क्या है कि एक परसेंट जो टीडीएस कटौती की बात कही गई है उसको आप घटा के जीरो दशमलव जीरो पाँच परसेंट कर दें। एक परसेंट टीडीएस कटौती होगी, थर्टी परसेंट टैक्स के अलावा एक परसेंट टीडीएस कटौती वगैरह इस तरह से कुछ कहा गया है, तो उसमें है zero point zero five percent कम कर दें। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे है नुकसान सेट ऑफ जो है कैरी फॉरवर्ड की अनुमति दी जानी चाहिए। जैसे इसको अलाउ नहीं किया गया, जैसे अपना नुकसान नुकसान जो होता है उस पर भी जैसे टैक्स वगैरह बहुत तरह के इसमें जो रूल लगा है, इसके लिए कहा गया है कि जो नुकसान सेट ऑफ है और कैरी फॉरवर्ड की अनुमति दी जानी चाहिए।
क्योंकि crypto बाजार अपने प्रारंभिक चरण में है और अत्यधिक अस्थिर है। क्योंकि crypto, जैसा कि मैंने बोला कि अभी का जो लेवल है crypto market का बहुत ही लो लेवल पे है। मतलब अगर मैटिक को देखो, इथे, इथेरियम देखो, बिटकॉइन देखो, अड्डा देखो, बीएनबी देखो, जितने भी अच्छे कॉइन हैं, जितने भी टॉप कॉइन हैं और जितने टॉप कॉइन नहीं भी हैं, सारे के सारे अपने हाई से 50 परसेंट, सेवेंटी परसेंट, फोर्टी परसेंट नीचे के लेवल पे चल रहे हैं। मतलब अभी ही ये समय है अच्छा एंट्री लेने का लॉन्ग टर्म के लिए। तो फ्रेंड्स ये बातें कही गई है। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ और भी जो इशूज है उसको भी इंक्लूड किया गया, जैसे विनिमय शुल्क है, ब्लॉकचेन नेटवर्क शुल्क है, ब्याज भुगतान, एनएफटी पर रॉयल्टी भुगतान आदि शामिल करने के लिए भी परिभाषित किया जाना चाहिए। तो इस तरह के याचिका में जो पांच पॉइंट है उसके लिए रिक्वेस्ट की गई है। तो फ्रेंड्स अब नीचे अगर आए थोड़ा सा हम लोग, तो ये वाली चीज़ें पढ़ के उसके बाद से डायरेक्ट हम लोग चलेंगे उस वेबसाइट पे जहाँ पे ये पिटीशन चल रही है। तो फ्रेंड्स इसमें कहा गया है कि हम आपसे आग्रह करते हैं कि कृपया उद्योग के इन अनुरोधों पर विचार करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे उद्योग मतलब crypto market आप समझ लो, चूंकि उनके वर्तमान स्वरूप में प्रस्तावों को का ना केवल crypto व्यापारियों पर बल्कि पूरे crypto उद्योग पर विनाशकारी विनाशकारी प्रभाव पड़ता है। कहने का मतलब कि अभी जिस फेज में crypto market है, इस टाइम पे crypto पर इंडिया ने जो थर्टी परसेंट टैक्स लगा दी है, इससे मतलब इनकरेज नहीं किया जा रहा है हम लोग को, हम लोग डिस्करेज हो रहे हैं। क्योंकि थर्टी परसेंट टैक्स इतना मेहनत करके जो दो चार रुपया कुछ पैसा बनेगा उस पर थर्टी परसेंट गवर्नमेंट ही ले लेगी। तो वही बात है, गैम्बलिंग तो है नहीं कि भाई पैसा कहीं लगा दिया प्रॉफिट बन गया। भाई मेहनत लगता है, टाइम लगता है, बहुत रात में मेहनत, मतलब आपको पता है ट्वेंटी फोर आवर ये मार्केट ओपन रहता है, तो बहुत ज़्यादा मेहनत, मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रेस प्रेशर लग, मतलब इंसान रहता है, तब जाके पैसा बनाता है। तो वहीं पे इनका कहना है कि अगर इस फेज में जो कि बहुत अच्छा फेज चल रहा है, इस टाइम एंट्री लेना चाहिए, ये एंट्री का ही टाइम है मार्केट में, और इस टाइम पे जो crypto का टैक्स है थर्टी परसेंट लगा है, इससे विनाशकारी प्रभाव पड़ेगा। बहुत लोग जो ऑलरेडी है उनका भी ट्रैप जो है पैसा वो तो मतलब फंसे ही हैं, जो नए लोग हैं वो आ भी नहीं पाएंगे, आना भी नहीं चाहेंगे, और जो पहले से हैं, जो प्रोफेशनल भी बन चुके हैं, वो भी अब उस उत्साह के साथ, उस खुशी के साथ ट्रेड नहीं कर पाएंगे जैसा वो पहले कर रहे थे। तो यहाँ पे crypto टैक्स खत्म करने की बात नहीं कही जा रही है, याचिका में सिर्फ यही कही जा रही है कि थोड़ा सा इसे रिड्यूस किया जाए। तो चलो फ्रेंड्स, अभी तक मैंने इस न्यूज़ को बहुत ही अच्छे से अपने स्तर पर समझाने की कोशिश की है। अब मैं आपको उस वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ और ये बता देता हूँ कि आप उसे कैसे, मतलब उस पिटीशन को देख सकते हो, कैसे आप वहाँ तक पहुँच सकते हो अगर आपको नहीं पता है, और आप कैसे खुद सपोर्ट कर सकते हो, साइन कर सकते हो। तो चलो फ्रेंड्स देखते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखो आपको गूगल पर आना है। गूगल पर आने के बाद से फ्रेंड्स ये जो आपको दिख रही है चेंज डॉट ओ आर जी, इसी वाले मतलब लिंक को चेंज डॉट ओ आर जी आपको गूगल पर लिख के सर्च करना है। सर्च करने के बाद से ये जो वेबसाइट ऑफिशियल ओपन होगी, बट ये सीतारमन जी वाला जो पोस्टर दिख रहा है ये नहीं दिखेगा आपको। यहाँ पे मेनू वाला ऑप्शन जो दिख रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो इस वाले ऑप्शन पे फ्रेंड्स आना होगा और इस पे फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे देख सकते हो सर्च का ऑप्शन आ रहा है। सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना और आपको सिर्फ crypto लिख के सर्च करना है। crypto लिख के जब सर्च करोगे तो पहला पिटीशन आपको ये निर्मला सीतारमन फोटो वाला आएगा, जिसपे लगभग तिरसठ हज़ार लोग सिग्नेचर किए हैं, उस पर आपको क्लिक करना है, ये वाली पिटीशन जो है ओपन हो जाएगी। तो चलो फ्रेंड्स, मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है, तो अब हम लोग इसे देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे क्या है, तो रीजनेबल crypto टैक्स को लेकर यहाँ पे जो है पिटीशन चलाई जा रही है। अभी तक कितने लोग इस पे साइन कर चुके हैं, तो यहाँ पे देख सकते हो sixty three thousand two hundred eighty two person अभी प्रेजेंट टाइम में साइन कर चुके हैं। और यहाँ पे नीचे देखो हर सेकेंड हर मिनट कितने लोग साइन कर रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ कुछ देर के जो रिसेंट वाले लोग हैं यहाँ पे दिया जा रहा है। इन्हीं के द्वारा ये पिटीशन जो है शुरू किया गया था, जो कि खुद एक crypto इन्फ्लुएंसर है इंडिया के अंदर। तो चलो फ्रेंड्स, अब जितनी सारी मैंने बातें कही है वही सारे बातें आपको यहाँ पे भी दिखने को मिलेगी। जैस, जैसा कि आप देख सकते हो fifteen to twenty million crypto investor हैं कहाँ इंडिया में, सिक्स बिलियन जो कि मैंने कहा यहाँ पे है dollar five to six billion जो कि ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट, मतलब इतना का लगभग इन्वेस्टमेंट चल रहा है इंडिया में, crypto में इतना पैसा लगा हुआ है इंडियंस का। तो ये सब बातें जितनी मैंने कही इसमें सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। उसके बाद जो पांच बातें मैंने बताई वो पांच बातें फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो। एक, दो, तीसरा रहा, दूसरा यहाँ पर रहा कि थर्टी परसेंट जो टैक्स है उसे कम किया जाए। और यहाँ पे कुछ आपको इन्होंने सेक्शन वगैरह सब डाला है, ये आप देख सकते हो। ये ये सेक्शन के तहत बोला गया है कि ये सेक्शन ऐसा ऑलरेडी है फेवरेबल, मतलब यहाँ पे टैक्स क्या है कि फेवरेबल टैक्स लगाना चाहिए आपको। टैक्स लगाओ कोई दिक्कत नहीं है, बट फेवरेबल टैक्स लगाओ। उसके अलावा फ्रेंड्स टीडीएस के बारे में यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, एक परसेंट जो टीडीएस है उसको आप zero point zero five percent T D S कर दो। उसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से जो और भी मैंने बातें कही, जैसे कि कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, उसके अलावा फिर exchanges fees, blockchain network fees, interest payment, royalty payments on NFT और ईटीसी। जैसे कि क्या है कि सिर्फ crypto में क्वाइन बाई सेल करने पे आपको ये टैक्स नहीं देना है, एनएफटी में अगर आप करते हो बाई सेल, मतलब crypto में कहीं भी किसी भी एसेट पे आप अगर पैसा इन्वेस्ट करते हो उस पे जो भी इनकम जनरेट होगा उसका थर्टी परसेंट इंडियन गवर्नमेंट आपसे चार्ज करेगी। तो इसी तरह से पांच बातें फ्रेंड्स यहाँ पे कही गई, जैसा कि मैंने बोला लास्ट में जो कि मैंने आपको स्टेटमेंट पढ़ाया था वो स्टेटमेंट फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो, जहाँ पे रिक्वेस्ट की गई है कि आप इसको इस इस तरह से कर दें जो कि हम लोग के लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो फ्रेंड्स मैं एक खुद crypto ट्रेडर हूँ, crypto इन्वेस्टर हूँ और साथ ही साथ मैं एक छोटा सा यूट्यूबर हूँ जो कि crypto पर हर एक इन्फॉर्मेशन को आप तक पहुँचाने का काम करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये मेरा था कि ये जो अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट जो एक पिटीशन चल रही है crypto टैक्स को लेकर, तो आप इसमें पार्टिसिपेट जरूर करो क्योंकि हम लोग के हित में काम हो, रिड्यूस हो जाएगा टैक्स, सबका भला होगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि मैंने बहुत ही अच्छे समझाई आपको ये बात। साथ ही साथ फ्रेंड्स सब्सक्राइब करके, और इस वीडियो को मैं कभी नहीं बोलता हूँ अपने किसी वीडियो को शेयर करने के लिए, बट इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो अपने दोस्त के पास, अपने फैमिली मेम्बर के पास, जो भी crypto में इन्वेस्टमेंट करते हैं, जिसको भी crypto में इन्वेस्टमेंट करना है या ट्रेडिंग करते हैं, जो इससे जुड़े हुए हैं, आप उन तक ये वाली जो वीडियो है ज़रूर शेयर करें ताकि हर किसी को इस पिटीशन के बारे में पता चले, साथ ही साथ ये वाली न्यूज़ के बारे में जानकारी मिले। तो फ्रेंड्स आई होप आप ऐसा ज़रूर करोगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।